लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए नवी मुंबई की वाशी पुलिस ने मसीबी की इलेक्टरिक केबल चुरा कर बेचने की फिराग में लगे दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है क्राइम ब्रांच के DCP सुरेश मेंग्रे ने बताया कि तलोजा MIDC से ट्रक के साथ दो आरोपियों को पकड़ा गया है जबकि तीसरे आरोपि की तलाश चल रही है आरोपियों से 17 लाग का इलेक्टरिक केबल भी बराम्मद हुआ है देखे रिपोर्ट वाशी पुलिस ने बिज्वी विभाग के इलेक्टरोनिक केबल की चोरी कर बेचने की फराग में लगे तीन आरोपियों में से दो को गिरफतार कर लिया है जबकि तीसरे की तलाश में जुटे है बिसीपी क्राइम सुरेश मेंग्रे ने बताया कि आरोपि राजपुद कोड और शानू उर्फ अनीव के एक सहयोगी के साथ मिलकर MS-EB की इलेक्टरोनिक केबल चुराए और ट्रक में डाल कर तलोजा में चुपा दिया पुलिस उपायुकता के अनुसार आरोपि इलेक्टरिक केबल को बेचने की फराग में जुटे थे तभी उन्हें क्राइम ब्रांच यूनिक तीन के अधिकारियों ने दबोच लिया फिलाल ACP-4 के नेतरूत वमें आगे की चाथ चल रही है फिले भी कुछ वार्दाते हुई थी तो हमने क्राइम ब्रांच को भी आलट किया था जो की इनिट 3 और यूनिट 2 को बताया गया था कि उस इलाके में जानी की संभाव ना है तो हमारा यूनिट 3 के जो इंचार्ज है श्री माली और उनके API को राटे उनकी सारी टीम है उन्होंने तलोजा MIDC में ये ट्रक सेम नंबर का ट्रक पाया वो पूछताज करने के बाद उसमें एक जो क्लीनर है उसे पूछताज करने के बाद उसने अपना नाम कुछ राजपत गवड बताया जो मुम्रा का रहने वाल करने वाला है ये दोनों ने मिलके ये MSCB का ये केबल इलेक्रिक केबल की चोरी की और वो ट्रक में भरके वो कही बेचने के लिए जाने का प्लान में थे वो कही पार्क करके रखा था तलोजा में वहां से आमने बरामत किया है फिलाल क्राइम ब्रांश 3 की टीम यह पता लगाने में जुटी है कि आरोपियों ने और किन लोगों के साथ एलेक्रिक केबल चुराने का वारदात को अंजाम दिया और बिजली केबल को किन लोगों के हाथ बेचना चाते थे DCP सुरेश मेंगने ने कहा कि तेसरे आरोपि को गिरफतार करने के बाद इसका भी खुलासा हो जाएगा लेकिन वो आरेश होने के बाद या इसका कस्टडी खतम होने के पहले हमें पता चलेगा इसका रेसिवर को उनता लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए